हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं Amol Kasar आपका नासिक के बेस्ट कॉमर्स एकेडमी में स्वागत करता हूं, जिसके यूट्यूब, टेलीग्राम और हमारे Amol Kasar AKCA ऐप, इन सब जगह पे मिला के मोर देन 45,000 स्टूडेंट ने ट्रस्ट दिखाया हुआ है। दोस्तों, जैसे कि आपने पहले लेक्चर में देखा होगा कि हम लोगों ने अकाउंट्स के कुछ कंसेप्ट पढ़े। पहली बात तो मैंने आपको यह दिखाया कि पहला चैप्टर ऐसा नहीं है कि आपको एक दिन में बता दिया जाए, राइट। ये थियरी नहीं है सर। अगर पहला चैप्टर सही तरीके से होगा तो आपका दूसरा चैप्टर, तीसरा chapter and so on link लगते जाएगी और आप अकाउंट में एक्सपर्ट बनोगे और कंसेप्चुअल भी क्लियर रहोगे। तो अगर आपने पहला लेक्चर नहीं देखा जिसमें ट्रांजैक्शन क्या होते हैं वो मैंने बताया, तो जरूर देखिएगा। सर आज इसी चार्ट में से हर एक चार्ट के हर एक पॉइंट को मैं आपको बताने वाला हूं और आपको हर एक लेक्चर में कुछ नई नई बातें समझेगी। वैसे प्रीवियस सेशन में भी मैंने कुछ क्वेश्चंस दिए थे ट्रांजैक्शन, मतलब आप, आपने अगर यूट्यूब पे ही लेक्चर देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखिएगा, वो क्वेश्चंस आपको मिलेंगे और जरूर सॉल्व कीजिएगा। आज सर और मैम हम एक नया पॉइंट, नया कंसेप्ट क्लियर करने वाले हैं अकाउंट का। क्या है सर वो कंसेप्ट है, आप ध्यान से देखिएगा, that is drawings and capital. Yes sir, ये देखो Drawings एंड कैपिटल। सर ये कंसेप्ट क्या है, कैसे हम पढ़े, कैसे हम ध्यान में रखें, पहले सुन लो। सर कोई भी बिजनेस अगर करता है तो मुझे बताना दोस्तों, एक तो वो बिजनेस में कैश लेके आएगा ताकि बिजनेस स्टार्ट हो जाए, और या तो उसे जब रिक्वायरमेंट होगी तब बिजनेस में से पैसे निकालेगा। यस और नो? Yes sir. बट दोस्तों जिस सोसाइटी में हम रहते हैं उस सोसाइटी में हर चीज के लिए कुछ वर्ड डिफाइन कर दिया गया, कुछ वर्ड्स को ला दिया गया है। हिंदी में अगर मैं कहूं कि सर मुझे दोपहर का खाना चाहिए, है ना, मैंने रात को खाना खाया, मैंने इवनिंग को खा लिया, मैंने सुबह भी खा लिया थोड़ा बहुत, क्या यूज वर्ड यूज कर रहा हूं, खा लिया खा लिया खा लिया, है ना, खाना खा लिया करके। मराठीत सकाळी जेवलो, संध्याकाळी जेवलो, ठीक है। गुजराती में सवारे जम्यू, सांजे जम्यू, रात्रे जम्यू, ठीक है। एक वर्ड आ रहा है खाना खाना, जेवला, जम्यू, बट मारवाड़ी में जिम लियो, राइट, अलग अलग वर्ड यूज हो रहे हैं। अब ध्यान से सुनना, इंग्लिश में अगर मैं बात करूं, अगर मैं सुबह सुबह खा रहा हूं ब्रेकफास्ट, अगर मैं दोपहर को खा रहा हूं लंच, अगर मैं इवनिंग को खा रहा हूं, रात को खा रहा हूं डिनर, अगर आप गलती से बोल दो अरे दोपहर को भाई डिनर करने जाते हैं, आपके दोस्त हंसेंगे, मजाक उड़ाएंगे, खाना ही बोला था ना। लेकिन समझ रहे हो वर्ड का इंपॉर्टेंस। अगर जैसे हम इंग्लिश में आ रहे हैं कुछ चीजों को डिफाइन, मतलब कुछ लोगों को ऐसे बोला कुछ चीजों को कि अगर आप दोपहर को खा रहे हो तो लंच बोल देना भाई, खाना ही खा रहा था, हाँ जेवलास हो, अच्छा तू रात को खा रहा है, लंच मत बोल, क्या बोल, डिनर बोल, समझेगा कि रात को खाया, अच्छा ओके सर। तो लंच, डिनर, ब्रेकफास्ट समझ गया। अगर ये नहीं, नहीं बोलते तो लोग तुमको पागल समझते हैं। एनीवेज कंसेप्ट तो क्लियर था। तो सर लंच डिनर और ब्रेकफास्ट, ये चीज अगर आपको समझी, सुबह सुबह ब्रेकफास्ट, दोपहर को लंच, रात को डिनर। अच्छा सर, थोड़े बहुत जितना अपने को ज्ञान है उतना मैंने आपसे बात किया और आप भी इसे रिलेट कर पाओगे। बाकी अपनी मातृभाषा में क्या बोला हमने वो समझ गया। तो सर पैसे जब आते तो आते, पैसा ही आ रहा है और पैसा ही जा रहा है, क्या इसका अकाउंटिंग में कुछ वर्ड है, कुछ समझना पड़ेगा? हाँ सर, समझना पड़ेगा। कैपिटल कब कहा जाता है, Drawings कब कहा जाता है, बिजनेस में पैसा आ ही रहा है, बिजनेस से पैसा जा ही रहा है, लेकिन इस सेशन के बाद आप लोग बाकी के बच्चे और तुम में एक फर्क समझ में आ जाएगा। ध्यान से सुनिए, सुनिएगा सर, कैपिटल के बारे में मैं पढ़ रहा हूं, एवरीवन पे अटेंशन। सबसे पहला दो Marks का सवाल आएगा, डिफाइन कैपिटल। ध्यान से सुनिए, capital means what the total amount invested into the business by the owner, underline कीजिए, इज कॉल्ड कैपिटल। पहला पॉइंट खत्म। सर अगर कोई ओनर इनिशियली बिजनेस में क्या लेके आ रहा है, पैसे लेके आ रहा है, पैसे या स्टॉक या कम्युनिटी जो भी है, जो भी उसके पास है लेके आ रहा है, तो उसे मैं क्या कहूं सर, वो कैपिटल होगा। आप अगर जनरल एंट्री, अगर आपने क्लासेस लगाए हैं उस लेवल तक पहुंच चुके हो थर्ड चैप्टर तक, तो वहां पे जनरल एंट्री होगी कि इनिशियली ना businessmen कैश देता है, उसके पास लैपटॉप होगा तो वो बिजनेस में दे देता है बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, तो वो जो जो चीजें बिजनेस में दे रहा है, तो आप एंट्री क्या करते हो, cash is real account, debit what comes in, तो चलो cash account debit to capital account लिखते हो, यस और नो? क्यों? क्योंकि क्या लिखा था, business started mister X initially कितना फिफ्टी थाउजेंड अमाउंट डाल दिया था। जनरल एंट्री जिसका चैप्टर थ्री सब जिन्होंने किया है उनको समझेगा, जिन्होंने नहीं किया है जब आप जाओगे तब आपको समझेगा कि सर कैपिटल मतलब क्या, द टोटल अमाउंट। मेरे साथ समझ लो, क्योंकि इंडियन एजुकेशन सिस्टम में ना तुम्हारी समझ से ज्यादा तुम लिख क्या रहे हो, समझ तो इंपॉर्टेंट है लेकिन ना लिखने को ज्यादा Marks मिलते हैं सर। हार्श रियलिटी है, है कितना भी कंसेप्ट मैंने भारी क्लियर करा के दिया, बच्चों को पेपर में याद ही नहीं आ रहा है क्या लिखे। समझो क्या, the amount invested into what business by whom, by owner of the business, it is called capital. पहली बात, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, या आप ऐसे बोल देना, excess of asset over the liability is also called as capital. The equation, सिर्फ इक्वेशन याद रखो, जब सेकंड चैप्टर आएगा तब मैं आपको बताऊंगा क्या है इक्वेशन मालिक। Capital is equal to your assets minus liability. तो जब आपके बिजनेस में असेट्स से ज्यादा, you know, excess of asset over liability is called what, capital. Sir ये सेकंड चैप्टर में बहुत अच्छे से क्लियर करा के दूंगा, अब सिर्फ इतना वर्ड बाय वर्ड समझ लो। पहले इसमें पहला लाइन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Capital is a liability of business as amount is payable by the business enterprises to the owner at the time of closure of the business. ये मुझे आपको समझाना है इस लाइन को, ध्यान से सुनिएगा सर और मैडम, यहां पे ध्यान दीजिएगा। क्या है सर, हम बिजनेस कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, ये businessman, नंबर वन businessmen, समझ में आ रहा है जेठालाल जी।
आपको अगर आपने इनिशियल मेरे वीडियोस कुछ देखे होंगे, इसी चैप्टर में आपका एक कंसेप्ट है। क्या कंसेप्ट है बताओ सर, ध्यान से सुनना। उस कंसेप्ट को मैं थोड़ा छू रहा हूं, बाद में वापस मैं आपको सिखाऊंगा, लेकिन आपकी ही बुक की बात है। सी एवरीबॉडी, ये वाला कंसेप्ट है, बिजनेस एंटिटी कंसेप्ट। दिखा आपको क्या कहा मैंने? ध्यान से सुनना, अकाउंट्स आप समझ के पढ़िएगा, बहुत मजा आएगा सर, क्योंकि आगे जाके ये चैप्टर नहीं समझाना और टीचर बोलेगा कैपिटल लाइबिलिटी साइड को क्यों लिखा, वो क्यों लाइबिलिटी है, वो तो मेरा ही पैसा है, मुझे थोड़ी ना किसी। अच्छा लाइबिलिटी मतलब पता है ना, यस और नो सर? लाइबिलिटी क्या होता है? अगर मैंने आपसे पैसा उधार पे लिया तो मुझे आपको लौटाना ही है, ये मेरा क्या है, लाइबिलिटी है। समझ में आ रहा है आपको, यस और नो? लेकिन बिजनेस में मैंने ही मेरा खुद का पैसा डाला, कैसे लाइबिलिटी हो गई सर, मेरा खुद का पैसा। सुन रहा सम, सवाल समझ रहा है क्या? क्या कहा सर? सी कैपिटल, ये वाला पॉइंट पढ़ो, capital is liability of business as this amount is payable by the business enterprises to the owner. Business entity concept क्या है? सुंदर सिंपल शब्दों में कह रहा हूं, business and businessman both are separate from each other. मेरे बच्चों को कहा है मैंने, जब क्लास हमारा जो रेगुलर क्लासेस चल रहे हैं, मैंने क्या समझा है बेटा कि आप अकाउंटेंट बिजनेस के हो, ओनर के नहीं। आई रिपीट, आप अकाउंटेंट किसके हो? बिजनेस के हो। अपना एंगल क्लियर रखना, पहले बिजनेस एंटिटी कंसेप्ट समझना बहुत जरूरी है सर, कि business and businessman both are separate from each other. तो, तो जो ओनर ने पैसा दिया हुआ है एज ए कैपिटल बिजनेस को, ये बिजनेस की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो बाद में ओनर को क्या करे, रिटर्न करे। दैट्स वाई वो बिजनेस का लाइबिलिटी है कि ओनर को बाद में क्या करे, पैसा रिटर्न करे, इसलिए एज ए लाइबिलिटी रहता है। तो आपको अगर पूछा कैपिटल क्या होता है, ये बताइए, लाइबिलिटी होता है कि क्या, तो आपको बताते आना चाहिए, ठीक है। एवरीवन नाउ पे अटेंशन, वापस एक बार ध्यान से सुनिए और पढ़ लीजिए इस लाइन को। कैपिटल इज व्हाट? लाइबिलिटी। आपको ट्रू और फॉल्स में आएगा, क्या कैपिटल बिजनेस का असेट होता है क्या? Answer is false. Capital is what? Liability of the business as this amount is payable by, कौन किसे देगा? Business enterprises to owner at the time of what? Closure of business. तीन पॉइंट खत्म, कैपिटल इधर इतना ज्ञान बहुत हो गया। बिजनेस एंटिटी कंसेप्ट बाद में पढ़ाने वाला हूं डिटेल में, लेकिन अब सिर्फ मैंने आपको इसका रेफरेंस इससे कनेक्टेड था ये बता दिया, अब कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तीन पॉइंट मेरे साथ। पहला point, the total amount invested into the business by whom? By the owner of business, it is called capital. पहला मुद्दा खत्म। ओके, दूसरा एग्जाम्पल लिख देना आप, या तो ये लाइन लिखना, excess of asset over liability is called capital. अब आपको असेट भी समझा, लाइबिलिटी मैंने बता दिया। Excess of what? Asset over liability is called dash dash. One word के लिए आता है, <coughs> sorry, one term one word आता है ना, कि excess of asset over liability is called dash dash. एक मार्क्स का ऑब्जेक्टिव। देखो बच्चे रट्टे ऑब्जेक्टिव में जाते हैं, अपने बच्चे को जरूरत नहीं पड़ेगा। अगर मैंने बोला excess of asset over liability is called what? Capital, एक मार्क्स डन। तीसरा पॉइंट, तीसरा point, capital is asset of the company. True और false? False. Capital, capital क्या है? Capital is liability of the business as this amount is payable by the business enterprises to the owner. खत्म। At the time of what? Closure of business. Capital done. तीन पॉइंट लिखे, दो में से दो Marks मिल जाएंगे। क्या भाई और बहनों, कैपिटल ये मुद्दा समझा क्या? ध्यान से, आप जिस भी कॉलेज में हो, आप जहां पे भी हो, अगर आप नासिक से हो तो डेफिनेटली हमारे क्लास को विजिट कर सकते हो। College road above Woodland showroom है, अगर आप नियर अबाउट हो तो। अगर आप नासिक के बाहर हो कोई टेंशन नहीं, यूट्यूब के थ्रू ऑनलाइन लेक्चर्स भी हमारे हैं, आप फिर भी हमें कांटेक्ट कर सकते हो। बट समझ के पढ़ना बहुत जरूरी है। आज अगर आपका कैपिटल का ही कंसेप्ट नहीं क्लियर हो रहा है और बाद में टीचर ने कितना भी दिमाग लगा के बताया कि भाई इसको लायबिलिटी साइड डालना है, या फिर you know कि जब जनरल एंट्री के वक्त जब टीचर बताएंगे कि इनिशियली इन्वेस्ट किया है तो इसको कैपिटल नाम दे दे, तब बच्चा कंफ्यूज होता है ऐसे क्यों करना है। एनीवेज, क्या तीन पॉइंट हो गए? लिख लेना, जो पढ़ रहे हो वो लिखना। What do mean by drawings? चलो दो Marks के लिए। इनिशियली बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट किया, कैपिटल कह दिया। ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर, ध्यान से। अब जब मैं बिजनेस से पैसा निकालता हूं, ध्यान से सुनना, जब मैं बिजनेस से पैसा निकालता हूं लेकिन उस पैसों का यूज मैं बिजनेस के लिए नहीं करता, मैं मेरे पर्सनल पर्पस के लिए करता हूं। जैसे कि सर क्या हुआ, जेठा जी ने क्या किया, बिजनेस से पैसा निकाला और बबीता जी को गिफ्ट दे दिया। बिजनेस से पैसा निकाला और टप्पू की ट्यूशन फीस भर दी। बिजनेस से पैसा निकाला और अपना लाइफ इंश्योरेंस भर दिया। हाउस होल्ड एक्सपेंसेस ऐसे आएगा बाद में, आप जब थर्ड चैप्टर पे जाओगे तो जनरल एंट्री में आप करोगे। तो सर सिंपल शब्दों में एक बात कहूं कि जब भी businessmen बिजनेस में से पैसे निकाल के पर्सनल पर्पस के लिए यूज करता है, इसको एक टर्म, इसको एक नाम में यूज करता हूं, उसे कहता हूं Drawings. अगर समझ गया तो बहुत बढ़िया बात है। अब पढ़ भी लेते हैं sir. See everybody, now the amount of cash या फिर वैल्यू ऑफ गुड्स या फिर असेट्स। अब गुड्स और असेट में क्या फर्क है आगे के लेक्चर में आपको मैं समझाऊंगा ही, लेकिन समझ लो, अगर मैंने the amount of cash, value of goods या फिर असेट एक्सेट्रा और भी जो बातें रहेगी, withdrawn from the business by the owner, हजार बार अंडरलाइन करना, for personal use is called was drawings. खत्म हो गया, दो Marks. डिफाइन Drawings तुम लिख दोगे मेरे साथ, बोलो चलो एवरीबॉडी, क्या कहा? द अमाउंट ऑफ कैश और value of goods, asset etcetera withdrawn from the business by whom? By who? By the owner. For which purpose? For personal use is called drawings. समझ गया एवरीबॉडी? वंस अगेन बोलो, दो Marks की बात है। द अमाउंट ऑफ कैश और value of goods, assets etcetera withdrawn from the business, okay, By whom? By the owner of the business for what? For personal consumption. अगर वो पर्सनल यूज के लिए तो उसे कहा जाएगा Drawings. आप एग्जांपल लिख देना कि प्रोप्राइटरी मतलब Jethalal, okay, pays college fee of his son, Tappu का कॉलेज फीस दे दिया, और पे हिज मेडिकल एक्सपेंसेस, खुद की दवाइयां ले ली, और mobile bill etcetera for, for from the business, business से पैसे निकाल के मैं पर्सनल यूज के लिए कंजम उसको यूज कर रहा हूं, तो उसे क्या कहेंगे? Drawings कहेंगे। खत्म सर, दो टर्म्स को हमने खत्म किया। कौन से दो टर्म को खत्म किया सर? ध्यान से कहना, मुझे बताना। एक है कैपिटल। इनिशियली जब businessmen पैसा बिजनेस में लाता है वो तो कैश ही है ना, तो उसे क्या कहा जाएगा? कैपिटल। दूसरा, उस कैश को बिजनेस में से निकाला, बट किस पर्पस के लिए? पर्सनल यूज के लिए। पर्सनल यूज मतलब सर मेरा खुद का ना, घर, घर के खर्चे के लिए समझ लो, हाउस होल्ड एक्सपेंडिचर आप थर्ड, थर्ड चैप्टर में देखते होंगे, तो उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम Drawings कहते हैं। तो बेटा आपके थर्ड चैप्टर में आप कहीं पे भी क्लासेस कर रहे हो, आप कोई भी कॉलेज में हो, आपके टीचर आपको जरूर बताएंगे जब जर्नल एंट्री पास करना होगा, तब बच्चों को समझ में नहीं आता है Drawings वर्ड आया कहां से, क्योंकि पूरे ट्रांजैक्शन में Drawings वर्ड लिखा ही नहीं होता है, पूरे ट्रांजैक्शन में कैपिटल वर्ड लिखा ही नहीं होता है। फिर बच्चे सोचते भाई ये वर्ड कहां से आ गया, कैपिटल Drawings, ये यहां से आया। इस लेक्चर का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस था। अपने सारे, सारे दोस्तों के लेक्चर शेयर कीजिएगा, समझ के पढ़ो, बहुत दूर तक जाओगे और पढ़ाई में इंटरेस्ट आएगा। दूसरा लेक्चर था मेरा जिसे मैंने आपका कैपिटल और Drawings का कंसेप्ट खत्म किया। समझ में आ रहा है दोस्तों? बहुत जगह पे अगर आप जिस जैसा देश वैसा भेष, आप अगर इंग्लिश में बात कर रहे हो तो आपको दोपहर के खाने को लंच ही कहना पड़ेगा, है ना, नहीं तो लोग हंसेंगे, क्या पता क्यों, बट है ना कुछ बातें हैं जो बोलना पड़ता है, कुछ टर्म्स है, है सर, जैसे यहां पे अगर कैपिटल और Drawings सॉर्टेड। ओके, सो दोस्तों चैनल को आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा और अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, आपका ग्रुप हो गया होगा, राइट। चलो थैंक यू सो मच। अगर आप नासिक में हो तो जरूर मिलेगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।